जब 2018 में रोकिंग इस्टार यस और प्रसान निल की फिल्म केजेप चेप्टर वन सिनमा घरों में रिलीज हुई थी तब इस फिल्म को सौथ एरियास में तो बंपर ओपनिंग मिली थी लेकिन नोर्थ मार्केट में फिल्म को ज़्यादा इस्क्रिन नहीं मिली जिसके चलते इस जैसे जैसे लोगों को पता चला कि केजेप चेप्टर वन एक सामदार फिल्म है उसके बाद धिरे धिरे इस फिल्म को हिंदिय दर्सक भी देखने गए और केजेप चेप्टर वन ने हिंदी वर्जन में लगभग 50 करोड के आसपास की कमई की हाला कि केजेप चेप्टर कि साउथ तो छोड़ी आप हिंदी दर्सकों के बीच में भी इस फिल्म को लेकर इतनी ज़्यादा एकसाइटमेंट ही कि सभी चाहते हैं कि जब केजेप चेप्टर वन के सामने सारुक खान के फिल्म जीरो रिलिज हुई थी वही इस बार केजेप चेप्टर टू के सामने बोल्यूड के एक और खान यानि कि आमिर खान के फिल्म रिलिज हो सकती हैं जीरो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि बोल्यूड हंगामा के रिपोर्ट के मुताबिक ये खबर सामने निकल के आई है कि बोल्यूड के मिश्टर परफेक्ट कहे जाने वाले आमिर खान गेजिएब चेप्टर 2 के साथ क्लेज करने का प्लान कर रहे हैं तरअसल दोस्तों आमिर खान के फिल्म लाल सिंग चड़ा पिछले साल क्रिस्मस पे रिलिज होने वाली थी लेकिन पेंडेमिक के चलते फिल्म के रिलिज डेट बार बार पोस्पोन होती रही और अभी केजिएब चेप्टर 2 के साथ क्लेज करने के प्लानिंग कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे मुझे समझने आ रहा कि आमिर खान क्या सोच कर लाल सिंग चड़ा को केजिएब चेप्टर 2 के सामने रिलिज कर रहे हैं आमिर खान एक बहुत बड़े सूपरिश्टार है इसमे कोई सकनी है लेकिन इस वक्त KGF Chapter 2 Indian Cinema की one of the most awarded film है और अगर KGF Chapter 2 के सामने अमिर खान के लाल सिंग चड़ा रिलिज होती है तो आप भी जानते हो कि दोनों फिल्मों को बोक्स ओफिस पर एक भारी नुकसान हो सकता है बाके दोस्तों आपको क्या लगता है अगर लाल सिंग चड़ा और KGF Chapter 2 दोनों ही फिल्मे एक दिन रिलिज होगी तो कौन सी फिल्म वक्स ओफिस पर सबसे ज़्यादा कमई करेगी अपने राय आप हमें कमेंट करके जरूर बताए और आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूले